Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं government of Assam state level police recruitment board Assam का। अगर आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं वेरियस पोस्ट में से किसी भी पोस्ट के लिए और आपको यहाँ पे फॉर्म में photograph, signature and document upload करने में दिक्कत एंड प्रॉब्लम आ रहा है, तो कैसे फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करेंगे, कैसे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करेंगे। किसी प्रकार का क्वेरी होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। फॉर्म अप्लाई से रिलेटेड जो वीडियो होता है वो मैंने पहले ही बना के अपलोड कर दिया है। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। फॉर्म में फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करने से पहले आपको इसका जो गाइडलाइन होता है वो आपको रीड करना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले इसका जो गाइडलाइन होता है वो हम ये रीड करते हैं। इसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको फोटो को कैसे रिसाइज करना है, सिग्नेचर को आपको कैसे रिसाइज करना है, डॉक्यूमेंट को आपको कैसे रिसाइज करना है। देखिए फ्रेंड्स, इसका जो रजिस्ट्रेशन का जो पेज होता है इसमें आएंगे तो आपको फोटोग्राफ, सिग्नेचर एंड डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो भी इंस्ट्रक्शन होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा और इसको आपको फॉलो करना ज़रूरी है। अगर आप फॉलो नहीं करते हैं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फोटो होता है आपका कलरफुल होना चाहिए, बैकग्राउंड आपका वाइट होना चाहिए और आपका फोटो होता है वो आपका फर्स्ट जनवरी दो हज़ार तेईस के बाद का होना चाहिए। फाइल का जो साइज होता है वो आपको चार सौ पचास के बी से ज़्यादा नहीं रखना है, नहीं तो आपका फोटो अपलोड नहीं होगा। जे पी जी फॉर्मेट या पी एन जी फॉर्मेट में आपका फोटो होना चाहिए। इस प्रकार यहाँ पे आपका फोटो से रिलेटेड यहाँ पे गाइडलाइन दिया गया है। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे लोगों का कमेंट होगा कि आपका जो फोटो होता है इसमें आपको फोटो में नाम और डेट मेंशन करना है या नहीं करना है। अगर आप फोटो में डेट और नाम मेंशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बाकी आप डेट और नाम मेंशन नहीं करेंगे तो इससे कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। मेंशन करेंगे तो अच्छी बात होगी, फोटो में डेट और नाम मेंशन करेंगे तो अच्छी बात होगी। अगर नहीं मेंशन करेंगे तो आपका फोटो रिजेक्ट नहीं होगा, फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपको दिया गया है यहाँ पे कि आपका जो सिग्नेचर होता है इसमें आपको व्हाइट पेपर का यूज़ करना है, ब्लैक या डार्क आपको यहाँ पे ब्लू इंक से क्या करना है, सिग्नेचर करना है। फिर से यहाँ पे बता देता हूँ, आपका जो सिग्नेचर होता है ए फोर साइज का व्हाइट पेपर में आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना है, ब्लैक या डार्क आपको ब्लू इंक का यूज़ करना है और आपको सिग्नेचर कर लेना है। सौ के बी से आपको ज़्यादा यहाँ पे आपका फाइल का साइज़ नहीं रहना चाहिए, जे पी जी या पी एन जी फॉर्मेट में आपका यहाँ पे साइज़ रह, मतलब फाइल का जो साइज़ होता है वो आपका रहना चाहिए। इसके बाद आपका जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करेंगे वो आपका दो सौ के बी के बीच में आपका पी डी एफ फॉर्मेट में रहना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे जो भी यहाँ पे आप सर्टिफिकेट अपलोड करते हैं, डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं, एज सर्टिफिकेट अपलोड करते हैं, जो भी यहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट हो गया वो आपका दो सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम फोटोग्राफ, सिग्नेचर एंड डॉक्यूमेंट को रिसाइज करते हैं। इसके बाद मैं आपको अपलोड करके दिखाता हूँ कि फ्रेंड्स यहाँ पे फोटोग्राफ, सिग्नेचर एंड डॉक्यूमेंट को आपको रिसाइज करने के लिए एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा।
अगर आप लैपटॉप या पीसी से रिसाइज करना चाहते हैं तो आप लैपटॉप या पीसी में किसी भी एप्लीकेशन का यूज़ करके आप रिसाइज कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल फ़ोन से रिसाइज करना चाहते हैं फोटोग्राफ, सिग्नेचर एंड डॉक्यूमेंट को, तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में आना है। यहाँ पे आपको फोटो रिसाइजर यहाँ पे सर्च कर लेना है। इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है अपने फ़ोन में। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखा है, इसको सिंपली मैं ओपन कर लेता हूँ। अगर आप किसी भी अदर एप्लीकेशन से रिसाइज करना चाहते हैं तो आप उस एप्लीकेशन से रिसाइज कर, कर सकते हैं। बस आपका फाइल का जो साइज़ होता है वो आपका सही रहना चाहिए, फ़ोटो का जो साइज़ होता है वो आपका सही रहना चाहिए। आप देखिए फ्रेंड्स, इस वाले एप्लीकेशन को जैसे ओपन कर लेते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। फ्री वर्जन है, इसके लिए आपको कोई भी फीस पेमेंट करना नहीं पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको फोटो को रिसाइज करने के लिए आपको सेलेक्ट फोटो में क्लिक करना होगा। Then आपका जो भी फोटो होगा वो आप यहाँ पे सेलेक्ट। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डेमो मात्र के लिए मैंने यहाँ पे एक फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। तो आपको इसी प्रकार क्या करना है, आपका जो फोटो होता है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपका फेस होता है यहाँ पे क्लियर रहना चाहिए। आँख में आपको किसी प्रकार का चश्मे का यूज़ नहीं करना है, ना ही आपको मास्क का यूज़ करना है और आपका सर में किसी प्रकार का कैप वगैरह नहीं लगाना है। अगर आप यहाँ पे कैप वगैरह लगाते हैं, चश्मे वगैरह लगाते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इसलिए आप ये गलती नहीं करेंगे, क्योंकि पिछले बार इन गलतियों की वजह से बहुत सारे कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट हो गया था। तो आपको ये गलती नहीं करना है, आपको चश्मा नहीं लगाना है फोटो में, साथ में आपको कैप नहीं लगाना है, मास्क वगैरह नहीं लगाना है। रिसाइज करने के लिए सबसे पहले आपको फोटो को यहाँ पे रिसाइज टूल में आ जाना है। Then आपको यहाँ पे सबसे पहले आपका जो रिसाइज होता है वो आपको कर लेना है। रिसाइज करने के लिए सिंपली आपको ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है, यहाँ पे आपको कस्टम में क्लिक कर लेना है। फाइल साइज में आपको यहाँ पे कस्टम में क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे 350 और 450 के बीच में इसका विड्थ और हाइट सेट करना है। फाइल का साइज आपको क्या करना है, यहाँ पे 450 के बीच से आपको ज़्यादा नहीं करना है, तो आप यहाँ पे तीन सौ, तीन सौ या 400 के बीच में आपको क्या करना है, यहाँ पे सेट कर लेना है फाइल का साइज। इसके बाद सिंपली क्या करना है, आपको ओके का बटन देखने को मिलेगा। सिंपली यहाँ पे ओके में क्लिक कर देना है। आप देखिए फ्रेंड्स, आपका जैसे ही यहाँ पे फोटो रिसाइज हो जाएगा, इसके बाद आपको क्या करना है, गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको सेव कर लेना है गैलरी में। बस आपको टच कर देना है गैलरी ऑप्शन में, ऑटोमेटिक ही सेव हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही आपको क्या करना है, आपका जो सिग्नेचर होता है इसको अभी आपको सेलेक्ट करके आपको रिसाइज कर लेना है। तो आपको इसी प्रकार यहाँ पे सिग्नेचर भी सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ पे डेमो मात्र के लिए एक सिग्नेचर यहाँ पे ले लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका सिग्नेचर कुछ इस प्रकार यहाँ पे होना चाहिए। सबसे पहले आपको अगर इसको सिग्नेचर को क्रॉप वगैरह करना चा-, चाहते हैं, रोटेट वगैरह करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे रोटेट कर सकते हैं, क्रॉप वगैरह कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली रिसाइज में आ जाना है। Then आपको ऊपर के उसको कर लेना है। ध्यान रहे आपका जो फाइल का जो साइज होता है आपका 100 के बी से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। तो सिंपली यहाँ पे आपका जो फाइल का जो साइज होता है वो आपको यहाँ पे सेट करना है सिंपली 100 के बी में। तो सिंपली यहाँ पे आपको 100 यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। आपका फाइल का साइज यहाँ पे 100 के बी में यहाँ पे कन्वर्ट हो चुका है। सिंपली आपको यहाँ पे गैलरी ऑप्शन में आना है और आपको यहाँ पे सेव कर लेना है गैलरी में। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो भी डॉक्यूमेंट होता है इसको भी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे आधार कार्ड हो गया या आपका जो भी टेंथ का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। इसको भी आपको रिसाइज करना है तो आपको गैलरी ऑप्शन में आना है और आपको रिसाइज कर लेना है। ध्यान रहे आपका जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट होता है वो आपका 200 के बी से ज़्यादा नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फाइल साइज में आना है। Then आपको यहाँ पे कस्टम में क्लिक करके आपको यहाँ पे 200 के बी में यहाँ पे कन्वर्ट कर लेना है। तो सिंपल यहाँ पे मैं 200 के बी में यहाँ पे कन्वर्ट कर लेता हूँ।
200 केबी से कम रहेगा तो चल जाएगा, पर 200 केबी से अगर ज़्यादा आप यहाँ पे करते हैं तो आपका फाइल या डॉक्यूमेंट आपका अपलोड नहीं होगा। तो सिंपल यहाँ पे मैं 200 केबी में यहाँ पे कन्वर्ट कर लेता हूँ, इससे आपको ज़्यादा में कन्वर्ट नहीं करना है। इस प्रकार यहाँ पे आपको 200 लिख लेना है, देन आपको यहाँ पे ओके में क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपका जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट होता है वो हमारा रिसाइज हो चुका है। इसको आपको यहाँ पे क्या करना है, गैलरी ऑप्शन में जाना है और आपको यहाँ पे सेव कर लेना है। तो सिंपली मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। अब चलिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट फोटोग्राफ सिग्नेचर जो मैंने यहाँ पे रिसाइज किया है इसको मैं आप लोगों को अपलोड करके दिखा देता हूँ। अगर एड वगैरह चलता है तो आपको क्या करना है, आपको डाटा को ऑफ करके आपको रिसाइज करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ से मैं बैक हो जाता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं photograph, signature and document upload section में आ चुका हूँ। सबसे पहले यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पे मैं चेंज में क्लिक कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे पहले ही मैंने यहाँ पे अपलोड कर रखा है डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे जैसे मैं यहाँ पे चेंज में क्लिक करूँगा देन आपको यहाँ पे अपलोड कर लेना है। तो सिंपली सबसे पहले यहाँ पे मैं फ़ोटो को अपलोड करके आपको दिखा देता हूँ। तो आपने यहाँ पे जो भी मैंने यहाँ पे फ़ोटो रिसाइज किया उसी वाले फ़ोटो को यहाँ पे मैंने सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस वाले फ़ोटो को रिसाइज किया था, तो सिंपली मैं इस वाले फ़ोटो को यहाँ पे सिंपली सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे इसके बाद आपका फ़ोटो आ जाएगा, देन आपको अपलोड में क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे अपलोड में क्लिक करेंगे तो आपका जो फोटो होता है अपलोड हो जाएगा सक्सेसफुली। ऐसे आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो सिंपली यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ सिग्नेचर। इसके बाद आपको अपलोड कर देना है यहाँ पे अपलोड में क्लिक करके। जैसे यहाँ पे अपलोड में क्लिक करेंगे आपका सिग्नेचर भी अपलोड हो जाएगा। ऐसे आपका जो डॉक्यूमेंट होता है इसको अपलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप अपलोड में क्लिक करेंगे, देन आपको फाइल को सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका यहाँ पे फाइल होगा इस प्रकार आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो आपको सबसे पहले यहाँ पे डॉक्यूमेंट में आपको कन्वर्ट करना होगा, जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा उसको। सबसे पहले आपको पीडीएफ कन्वर्टर सर्च कर लेना है प्ले स्टोर में, देन आपको सबसे पहले उसको कन्वर्ट कर लेना है पीडीएफ में। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड करेंगे तो आपका सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। तो इस प्रकार जानकारी है। आई होप आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ताकि आपको इसी प्रकार का अपडेट होता है वो आपको मिलता रहेगा।